Friends, welcome back to the Canadian fever YouTube video. आज की इस वीडियो के अंदर मैं March 2023 की IELTS exam की डेट प्रेडिक्ट करने वाला हूँ। ऐसी डेट प्रेडिक्ट करने वाला हूँ उन स्टूडेंट के लिए जो बच्चे चाहते हैं कि वो 7+ स्कोर करें अपने IELTS exam के अंदर। और सेकंड डेट ऐसी प्रेडिक्ट करने वाला हूँ जो बच्चे वीक हैं, जिनके on an average 6 and 6.5 overall band score आ रहे हैं, उनके लिए एक डेट प्रेडिक्ट करने वाला हूँ ताकि वो उस डेट को पर अपना IELTS का एग्ज़ाम बुक कर सकें और अपने डिज़ायर बैंड अचीव कर सकें। बट वीडियो शुरू करने से पहले ही मैं एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ, ये फाइनल प्रेडिक्शन नहीं है। फाइनल प्रेडिक्शन फरवरी के मंथ के मिड के अंदर देखने को आपको मिलेगी। सो जो बच्चे इस वीडियो को स्किप करना चाहते हैं कर सकते हैं, जो बच्चे कंटिन्यू करना चाहते हैं कर सकते हैं। इसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करना शुरू कर दीजिए। तब जब मिड के अंदर मैं एक और प्रेडिक्शन लेकर आऊँगा, उसके अंदर सारी डिटेल्स क्लियर कर दूंगा, तब आपको बेनिफिट मिल जाएगा क्योंकि आपने ऑलरेडी प्रिपरेशन कर रखी होगी आधे से ज़्यादा। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हमें मार्च के मंथ में कौन कौन सी डेट्स देखने को मिल रही हैं। बट उससे पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं, आप सभी ने अगर मेरे से पुराने जुड़े हुए स्टूडेंट्स हैं जो अपने मार्च के मंथ में IELTS का एग्ज़ाम दे रहे हैं, उन्हें पता है कि हमारे 7 जनवरी, 14 जनवरी, 19 जनवरी या फिर 21 जनवरी की बात करूँ, इन सभी एग्ज़ाम के अंदर हमारे ही PDF के अंदर से, हमारी ही बुक के अंदर से, चाहे मैं रीडिंग की बात करूँ, चाहे वो मैं बात करूँ राइटिंग टास्क की, तो देखने को मिली हुई है। अगर आप चाहते हैं उस PDF को डाउनलोड करना फ्री ऑफ कॉस्ट के साथ, जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना है और उसका स्क्रीनशॉट लेकर आपको हमारे Instagram पेज के ऊपर आना है, वहाँ पर हमें सेंड कर देना है। हमारी तरफ से आपको एक लिंक प्रोवाइड की जाएगी जहां से आप उस PDF को फ्री ऑफ कॉस्ट के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको दूसरे चैनल से पेड लेकर खरीदना है तो आप खरीद सकते हैं। एक और चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा, जो भी मेरी प्रेडिक्शन रहती है टोटली ऑब्जर्वेशन पर रहती है और मेरा एक्सपीरियंस जितना मेरा IELTS के फील्ड में रहा है उसके अकॉर्डिंग मैं प्रेडिक्ट करता हूँ। इसके अंदर मैं कोई भी लॉजिक वगैरह नहीं लगाता हूँ कि अकॉर्डिंग जैसे एकेडमिक्स प्लस GT का एग्ज़ाम है तो वो ईजी रहेगा, अगर सिर्फ एकेडमिक्स का एग्ज़ाम है तो वो डिफिकल्ट होगा। ये सिर्फ एक मिथ है और बच्चों ने बस इसकी हाइप बना के रखी है। सिमिलरली एक और मिथ चला आता है कि पर्टिकुलर एरिया के अंदर अगर हम अपना IELTS का एग्ज़ाम बुक करते हैं तो हमारे बैंड स्कोर अच्छे आते हैं। फॉर एग्जांपल पंजाब रीजन की बात कर लेता हूँ, मोगा और अमृतसर, बच्चे कहते हैं कि अमृतसर में IELTS का एग्ज़ाम बुक करने से स्पीकिंग अच्छे से क्लियर हो जाती है और मोगा के अंदर बच्चे स्टूडेंट सोचते हैं कि हमारी रीडिंग क्लियर हो जाती है। ऐसा कुछ भी नहीं है, क्वेश्चन पेपर बिल्कुल सेम रहने वाला है और एग्जामिनर ऐसा कुछ नहीं है कि एग्जामिनर सेम ही आता है। हर एग्ज़ाम के टाइम में, हर मंथ के एग्ज़ाम में एग्जामिनर शफल होते हैं। किसी की ड्यूटी अमृतसर लग जाती है, किसी की जलंधर, किसी की मोगे में, किसी की लुधियाना में, ऐसे ड्यूटी एक्सचेंज होती रहती है। मैं इस फील्ड में काम कर चुका हूँ, मुझे एक्सपीरियंस है, तो मैं एक्सपीरियंस के तौर पर बोल रहा हूँ। ये सिर्फ एक मिथ है, ऐसा नहीं है कि आपको वहाँ अमृतसर के अंदर ईजी एग्ज़ाम देखने को मिल जाएगा या फिर वहाँ पर क्वेश्चन ईजी पूछे जाएंगे। क्वेश्चन सेम रहने वाले हैं, आंसर भी सेम रहने वाले हैं।
टोटली डिपेंड करता है आपकी प्रिपरेशन के ऊपर। सो इन सभी मिथ से बिल्कुल भरोसा मत करो। एक और मैं एक चीज़ और ऐड ऑन कर देना चाहता हूँ प्रेडिक्शन शुरू से करने से पहले। अब सबसे पहले अगर कोई भी डेट आप एग्ज़ाम बुक कर रहे हो तो जो टीचर के पास आप पढ़ रहे हो, जिस मेंटर के पास आप पढ़ रहे हो, उनसे आप डेट पूछो कि कौन सी डेट मेरे लिए बेस्ट है, मैम आप बताओ, सर आप बताओ, ठीक है। अगर वो कोई भी क्वेश्चन नहीं आंसर करते हैं कि नहीं कोई भी बुक कर लो कोई इशू नहीं है, then आप मेरी वीडियो भी फॉलो करो या किसी और अदर चैनल पर जो वीडियो बनी है उनको फॉलो करो। एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगा, आप जब भी प्रेडिक्शन के से रिलेटेड वीडियो देख रहे होते हैं, क्योंकि डेट के ऊपर आपकी पूरी लाइफ टिकी हुई है, आप हर बच्चा अफोर्ड नहीं कर सकता है 15,000 पर मंथ के एग्ज़ाम के लिए, तो मेक श्योर आप उन्हीं पर ट्रस्ट करके अपना IELTS का एग्ज़ाम बुक करना जो पहले से प्रेडिक्ट करते आ रहे हैं, उनको एक्सपीरियंस है, जो हाल ही में सिर्फ व्यूज़ के लिए कर रहे हैं उन पर जाके बुक मत कर लेना, क्योंकि मैंने आज ही 2-3 पेजेस के वीडियोस देखे हैं जो ऐसा कह रहे हैं कि जीटी और <laughs> एकेडमिक्स का एग्ज़ाम एक दिन आता है तो इजी होता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मेक श्योर सबसे पहले टीचर को प्रेफरेंस करें। अगर आप मेरे से बहुत टाइम से जुड़े हुए हैं तब आप मेरी वीडियो भी फॉलो करें। बट अगेन मैं रिपीट करूँगा, सबसे पहले अपने टीचर से पूछें कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि उनको पता है आपकी वीकनेस क्या है, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, ठीक है। मुझे भी नहीं पता आपकी वीकनेस क्या है, स्ट्रेंथ क्या है, वो उसके अकॉर्डिंग आपको एक डेट बताएंगे कि बच्चे आप इस दिन अपना IELTS का एग्ज़ाम बुक कर लो इस दिन, क्योंकि उन्हें भी एक्सपीरियंस है इस फील्ड का, उन्हें पता है किस दिन एग्ज़ाम कैसा हो सकता है, उन्होंने भी प्रीवियस एग्ज़ाम ऑब्जर्व किए होते हैं। और मेरी प्रेडिक्शन टोटली रहने वाली एक एवरेज स्टूडेंट को लेकर चल रहा हूँ, और एक ऐसे स्टूडेंट को जो ओवरऑल स्कोर 7+ कर रहा है और एक ओवरऑल स्टूडेंट है जो 6, 6.5 स्कोर कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग मैं डेट प्रेडिक्ट कर रहा हूँ। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि हमें कौन कौन सी डेट्स देखने को IELTS के एग्जाम में मिल रही है। तो 2 March, 11 March and 18 March and 25 March. एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगा, अगेन कह रहा हूँ इनिशियल डेज़ की प्रेडिक्शन है, क्योंकि हर मंथ के अंदर 5 एग्ज़ाम डेट्स होते हैं, इस मंथ हमें 4 ही देखने को मिल रहे हैं। आप देखेंगे फरवरी के मिड तक आपको एक और डेट ऐड हो जाएगी। तो मेरी प्रेडिक्शन टोटली रहने वाली ईजी, मॉडरेट, हार्ड के बीच में मैं प्रेडिक्ट करने वाला हूँ। प्लस अगर आपको हमारी प्रेडिक्शन सक्सेस रेशियो देखनी है तो मैं कहूँगा 95 to 100 के बीच ही में रहती है, शफल करती रहती है। तो इसका बेस्ट एग्जांपल है, आप हमारे प्रीवियस वीडियो के देख सकते हैं जिसमें मैंने डेट प्रेडिक्ट की हुई है या फिर पर्टिकुलर एग्जाम डेट की पैटर्न बताया हूँ कि किस टाइप का आपको एग्जाम देखने को मिल रहा है पर्टिकुलर डेट के ऊपर। आप उनके कमेंट रीड कर सकते हैं, या फिर हमारे सबसे बेस्ट रहेगा आप हमारे Instagram पेज पर आ सकते हैं, वहाँ पर आपको टास्क 2 के जो स्टेटमेंट होते हैं इसके सैम्पल आंसर के साथ देखने मिलेंगे जो पास्ट एग्जाम में आ चुके हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट के अंदर आपको कहीं पर भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। बाकी वहाँ पर बहुत सारे रिव्यूज़ और स्टूडेंट्स मिलेंगे, आप उनके साथ बात भी कर सकते हैं।
चलिए बात करते हैं। सबसे पहले अगर 2 मार्च की बात करूं तो इस दिन हमें एकेडमिक्स का एग्जाम देखने को मिल रहा है। इस दिन थर्सडे है और मेरे अकॉर्डिंग, मेरे ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग इस दिन हमें हार्ड एग्जाम देखने को मिल सकता है। अगर 11 मार्च की बात करूँ, उस दिन एकेडमिक्स जीटी का एग्जाम है, सैटरडे पड़ रहा है, उस दिन ईजी टू मॉडरेट के बीच में एग्जाम रहने वाला है। अगेन 18 मार्च की बात करूँ, एकेडमिक्स है, सैटरडे है और इस दिन मैं सभी बच्चों को रिकमेंड कर रहा हूँ, जो बच्चे वीक हैं, जिनके 6 and 6.5 आ रहे हैं बैंड स्कोर, वो डेफिनेटली ये एग्ज़ाम बुक कर लेना अपने IELTS के लिए, क्योंकि ये डेट आपके लिए बेस्ट है एक हायर बैंड स्कोर करने के लिए। जो बच्चे वीक हैं, जिन्हें अपना डिज़ायर बैंड चाहिए ताकि वो अपनी फाइल लॉन्च कर सके कैनेडियन स्टडी वीज़ा के लिए, then definitely आप 18 मार्च बुक करें। और जो बच्चे चाह रहे हैं कि मैं 7+ बैंड स्कोर करूँ, तो आपके लिए 2 डेट्स अवेलेबल हैं, आप 11 मार्च बुक कर सकते हैं या फिर 18 मार्च बुक कर सकते हैं। अगर 25 मार्च की बात करूँ तो इस दिन सैटरडे है और इस दिन थोड़ा एग्जाम मॉडरेट लेवल का हो सकता है, बट उतना डिफिकल्ट नहीं होने वाला है जितना 2 मार्च को रहने वाला है। तो मेक श्योर अगर बच्चा आप होशियार हो, आपकी डेट्स निकल चुकी हैं, तो आप 25 मार्च को भी बुक कर सकते हैं। तो ये ओवरऑल प्रेडिक्शन थी। मैं उम्मीद करूँगा आप सभी के माइंड में जितने भी क्वेश्चन है वो सभी क्लियर हो गए होंगे। अगर स्टिल कोई भी डाउट है कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी मेरी तरफ से आप सभी स्टूडेंट को बेस्ट ऑफ लक है। मैं उम्मीद करूँगा आप सभी स्टूडेंट जल्द से जल्द अपने डिज़ायर बैंड अचीव करें और अपनी ड्रीम कंट्री मूव कर जाएँ। तब तक के लिए bye bye and God bless you for your exam.